कुरुक्षेत्र पुलिस ने सलारपुर रोड पर दिन दहाडे गोली मार कर हत्या करने की गुत्थी सुलजा ली है पुलिस ने पांच आरोपितों को काबू किया है जिनके कबजे से वारदात में प्रियोग की गई कार, हतियार, मोटर साइकल तथा मॉबाइल फोन बरामत किये गए है ये जानकारी पुलिस अधिक्षक को रुक्षेत्र हिमान शुगर्ग ने दी है वह आज पत्रकारों से रूबरू हो रहे थे पुलिस अधिक्षक ने बताया कि तीन फर्वरी को दिन दहाडे सलारपुर रोड पर कार सवार अग्यात लोगों द्वारा रवी निवासी अमीन की अंदा धुन गोलिया मार कर हत्या कर दी थी मृतक के भाई साहिल ने पुलिस को दी अपने बयान में बताया था कि उसके बड़े भाई रवी का करीब दो साल पहले गाउं में जगड़ा हो गया था इस जगड़े में उसका भाई रवी जेल में चला गया था और वहे इस केस में करीब दो साल जेल में बन रहा उसका भाई बारा जनवरी दोहजार इकिस से जमानत पर आया हुआ था ले गए इस सूचना को पाकर वह सिगनस अस्पताल में पहुंचा उसको वहां पर उसकी महिला दोस्त की बहन और काफी सारे लोग मिले उसकी महिला दोस्त की बहन ने वताया कि अनाज मंडी की तरफ से एक रिटिज कार रंग सफेद आई उसमें से चार पांच नोजवान लड कि अपनी कार में अपने अपने हतियार सहित मोके से फरार हो गए जिसकी शिकायत पर पुलिस वारा अग्यात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज करके जाच के लिए अलग-अलग टीमों का गठन किया गया टीम को गुपत सूचना मिली कि रवी उफ गोर्खा की हत्या करने के आरोपी इस समय समानी पुल से थोड़ा पहले जीटी रोड पर कार सहित खड़े हैं जिस उजना के आधार पर पुलिस की टीम ने चार आरोपियों को कार सहित काबू किया जिनका नाम पता पूछने पर आरोपियों ने अपने नाम सौरब राहुल वासी अमीन वा संदीप और राजू वासी उत्तरप्रदेश बताया आरोपियों से गहनता से पूछताच करने पर आरोपियों ने बताया कि आरोपी सौरब वासी अमीन के पता पर रवी ने जान लेवा हमला किया था उसके बाद उनकी आपस में रंजिश चल रही थी आरोपी सौरब मृतक संदीप वा आशीश से संपर करके योजना बद तरीके से आरोपी सौरब ने अपनी रिटिज कार पर जाली नंबर प्लेट लगा कर आशीश वासी आमीन को रवी की रैकी करने का काम दिया सौरब नामका उसके खिलाफ दो केस दर्ज हैं हमारे ही जिले के आम सेट के केस दर्ज हैं दोजार अठारा के हैं जो यूपी से दो वक्ति आए हैं उनके खिलाफ यूपी में मल्टिबल केस दर्ज हैं एक वक्ति के खिलाफ तो 302 का केस दर्ज है और दूसरे वक्ति के खि जो रहुल व्यक्ति है उसके खिलाफ को अपरादिक रिकॉर्ड अभी तक हमें नहीं मिला है हलाकि हम जाज कर रहे हैं उस बात की तो बाकी जो व्यक्ति हैं उनके खिलाफ अपरादिक रिकॉर्ड मिला है इस सारे जमान लोग हैं, ये इनकी उमर 25 से लेकर 35 साल के वर्ष के बीच की है, 35 साल से उपर इसमें से कोई भी नहीं है कुरुशेतर जले की सलारपुर रोड पे तीन तारिक को एक मर्डर हुआ था, जिसमें रवी और गोर्खा नाम का एक व्यक्ति था, उसको गोली मारके उसकी हत्या कर दी गए थी मुझे बतातो है, बड़ा खुशी हो रही है कि हमारी जो क्राइम टीम्स थी, जो लगातर इस पे लगी हुई थी, उन्होंने अर्टारीस घंटे के अंदर अंदर ही, जो इसमें शूटर्स इंवाल्ड थे और जो लोग इस वारदात में इंवाल्ड थे, उनको गरफतार कर इस केस के बारे में थोड़ा सा मैं बताना चाहूंगा कैसे कैसे पूरी घटना हुई, इसमें चार शूटर एक रिट्स गाड़ी में आये थे, सफेद रंगी रिट्स गाड़ी थी, उन चारों ही शूटर्स को अर्स कर लिया गया है, उनके नाम इस प्रकार से हैं, एक है आशीश, एक है संदीप और एक है राजू, यह पांच लोग मैंने बताए आपको, जिसमें एक आशीश जो नाम के वेक्ति है वो रेकी करने में था, एक्चल शूटिंग में वो नहीं था, तो आशीश नाम के वेक्ति बाइक पे इनका पीछा कर रहा था, जो मरतक है, और टाइम टाइम पे सूचना दे रहा था अपने मुबाइल फोन से में शूटर्स को, कि वो कहां आ करके इसको गोली मार सकते हैं, उसकी सूचना पाकर के जो चार विक्ति हैं, सौरब, राहुल, संदीप और राजू, यह चारो विक्ति उस रिट्स गाडी में आए, इन चारो कि महनत करके, काफी टाइम दिन राज जाक करके, उन्होंने कोशिश करके इसको वारदात को सुल जाया है, और इसमें और जो लोग हैं, अभी कुछ और गरफतारियां भी हमें करनी हैं, हम इसकी तहत तक जाएंगे, जो इसके वेपन का सोर्स है, जहां से वेपन की यूपी का कटा है, एक वेपन अभी रिकवर करना बाकी है, जिसको हम अभी प्रियास करके, उनका रिमान लेकर के मुल्जिम का, उसको बरामत करेंगे, जिस गाड़ी में वारदात हुई थी, वो गाड़ी भी बरामत कर ली जा चुकी है, और एक फरजी नंबर प्लेट उस गाड़ को भी बरामत कर लिया गया है, तो ये केस पूरी तरह से मैं मानता हूं कि खुल गया है, कुछ गरफतारियां बाकी हैं, जो इसमें सपोर्ट मे रहे हैं, जहां से वेपन्स आए हैं, उनको गरफतार करना बाकी है, लेकिन जो में चार शूटर्स थे और रेकी करने अला वक् गरफतार शूटर्स पाने के लिए बल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें, हैन्ने वाल 3D Banquets Enterprise